फ्रेंड्स, इसके पहले हमने देखा था, इसके पहले वाले लेक्चर में हमने देखा था question number one. Question number one को मैंने डिस्कस किया था और साथ ही साथ जो भी आपका वैरिग्नॉन्स थ्योरम है उसके बारे में डिस्कस किया था, मोमेंट के बारे में डिस्कस किया था, उसमें बहुत सारे थ्योरी और कॉन्सेप्ट मैंने बताया था और एक क्वेश्चन को मैंने आपको करके दिखा दिया था। ठीक है, आइए इस लेक्चर में क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं हम लोग। ठीक है, और टाइम बचेगा तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी कर देंगे, है ना। आप लोगों ने उम्मीद है कि आप ये क्वेश्चन क्वेश्चन को सॉल्व किए होंगे, नहीं सॉल्व किए हैं, अगर सॉल्व कर लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है। इसको यहाँ समझो। दो, हमने कहा कि दो चीज़ें हमें हमेशा याद रखना है, क्या कि अगर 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 एक्स एक्सिस के पॉजिटिव डायरेक्शन में हम मेजर कर रहे हैं तो ये पॉजिटिव लेंगे, इधर नेगेटिव लेंगे, इधर पॉजिटिव इधर नेगेटिव लेंगे। अगर क्वाड्रेंट की बात करेंगे तो ये प्लस प्लस क्वाड्रेंट होता है, ये आपका एक्स में माइनस है तो माइनस प्लस क्वाड्रेंट होगा, ये आपका माइनस माइनस क्वाड्रेंट होगा, ये आपका प्लस माइनस क्वाड्रेंट होगा। पहली चीज़ें तो याद रखनी है। दूसरी चीज़ें, अगर हम लोग इस तरह से मूव कर रहे हैं, मतलब anti clockwise, anti clockwise अगर मूव कर रहे हैं तो नेगेटिव साइन लेंगे। अगर हम लोग क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं, क्लॉकवाइज मूव कर रहे हैं तो पॉजिटिव साइन लेंगे। ये दोनों चीज़ें हमें याद रखना है, मोमेंट। अब देखो ये वाला चीज़, ये एक डायग्राम दिया हुआ है, इस डायग्राम को हम क्या करते हैं, फ्री बॉडी डायग्राम में बना देते हैं। तो कहने का मतलब है कि भाई क्वेश्चन नंबर दो को अब हम सॉल्व कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व कर चुके हैं। इसमें क्या है कि भाई देखो ध्यान से, अब ये एक बार है ये वाला, इसका मतलब होता है कि ये फिक्स है यहाँ से, एक यहाँ से इस तरह से बार है, ये आपको शायद दिखेगा नहीं दिखेगा, दिख जाना चाहिए, ये बार है इस तरह से। अब ये कहता है कि एक तो आपको यहाँ से एक फोर्स लग रहा है 150 न्यूटन का, एक फोर्स इसके ऊपर लग रहा है यहाँ पे जो कि है 200 न्यूटन का, एक फोर्स ऊपर लग रहा है, एक फोर्स ऊपर लग रहा है यहाँ पर जो कि है 500 न्यूटन का। पॉइंट का नाम दे देते हैं, point A, point B, point C. अब जो डिस्टेंस है देखो 18 18 18, हर जगह 18 सेंटीमीटर है। कहने का मतलब कि यह भी आपको 18 सेंटीमीटर दिया हुआ है, यह भी 18 सेंटीमीटर और यह भी 18 सेंटीमीटर दिया हुआ है। कहने का मतलब ए बी 18 है, बी सी अठारह, अच्छा सी यहाँ दे दिया है, सी यहाँ दे दो, डी यहाँ दे दो, ए बी अट्ठारह, बी सी अट्ठारह, सी डी अट्ठारह, सब के सब अट्ठारह दिए हुए हैं। हमें कहता है कि फाइंड वही, क्या वही, फाइंड यही, यही मतलब ये देखो यहाँ क्या क्या फाइंड करना है। फाइंड तो हमेशा ही करना है, क्या, summation over F of X, summation over F of Y, resultant find out करना है, थीटा फाइंड आउट करना है, डायरेक्शन फाइंड आउट करना है, पोजीशन बताना है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः चीज़ बताना है अपने को। ठीक, आइए बताते हैं।
तो सबसे पहले तो क्या करेंगे भाई, summation over F of X निकालेंगे। एक्स डायरेक्शन में कितने कितने हैं, देखो एक्स डायरेक्शन में सब तो एक्स ही डायरेक्शन में है, तो ये तो हम समझ गए कि पहले इधर वाला ले लो पॉजिटिव वाला, ये इधर जा रहा है 200 न्यूटन तो पॉजिटिव में ले लेंगे। अब ये भी इधर, ये भी इधर, इस साइड है तो नेगेटिव लेते हैं एक्स में, तो माइनस का 500 और माइनस का 150 कितना आ जाएगा भाई, 500 माइनस का 300, चार माइनस चार सौ पचास, माइनस चार सौ पचास न्यूटन आ गया summation over F X. Summation over F X का मतलब होता है कि एक्स डायरेक्शन में जितने भी फोर्सेस काम कर रहे हैं उसका sum. Summation over F Y, summation over F Y होता है कि वाई डायरेक्शन में जितने भी फोर्सेस काम कर रहे हैं उसको ऐड कर दो। तो वाई डायरेक्शन में तो हमें कोई भी फोर्स नहीं दिया हुआ है, तो ये तो कंफर्म हो गया कि ये जीरो हो गया, ठीक। अब कहता है कि भाई रिजल्टेंट बताइए क्या होता है। रिजल्टेंट हमें पता है कि under root summation over F X का square plus summation over F Y का स्क्वायर, तो अंडर रूट एफ एक्स कितना है माइनस चार सौ पचास का स्क्वायर प्लस जीरो का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा चार सौ पचास न्यूटन। ये क्या हो गया, रिजल्टेंट हो गया। अब क्या निकालना है, थीटा। तो अब यहाँ से देख लो टेन थीटा, जैसे ही टेन थीटा की बात करेंगे तो summation over F of Y summation over F of X, तो summation over F of Y क्या है, summation over F of Y zero है, लो ये जीरो हो गया। अब जैसे ही जीरो हो गया तो नीचे में एफ ऑफ एक्स कितना, माइनस का चार सौ पचास, तो जैसे ही जीरो हो गया जीरो हो गया, तो tan theta is equal to zero, इसका मतलब that is, that is theta क्या निकल गया, जीरो डिग्री। अब जरा बताना, थीटा अगर जीरो डिग्री निकल गया है तो एक्स एक्सिस से, एक्स एक्सिस से जो थीटा है वो एंगल नहीं बना रहा है, वो जीरो डिग्री, जीरो डिग्री का मतलब कि इसके पैरेलल हो जाएगा, या तो जीरो या तो एक सौ अस्सी, तो इसी के ऊपर लाई करेगा, मतलब जो रिजल्टेंट है आपका या तो ऐसे ऐसे होगा फोर्स या तो ऐसे होगा फोर्स। अच्छा, इस केस में क्या निकला था, इसके पहले वाले वीडियो में देखना, इस केस में क्या निकला था, थीटा हमारा 90 निकला था, मतलब ऐसे ऐसे, या तो ऐसे या तो ऐसे वर्टिकल। यहाँ पे थीटा जीरो निकला है, इसका मतलब हॉरिजॉन्टल, अ, फोर्स काम करेगा, या तो ऐसे काम कर सकता है या तो ऐसे काम कर सकता है, वो तो हम लोग देख लेंगे किससे, डायरेक्शन से। अच्छा जरा देख लो कि, अ, कैसे काम करेगा, है ना, मतलब कि रिजल्टेंट आपका कैसा है, रिजल्टेंट आपका कैसा है, रिजल्टेंट आपका क्या है, पॉजिटिव है, मतलब 450 पॉजिटिव निकला है, तो ये तो हम लोग अंडर रूट में निकाल लेते हैं। अब मेन बात क्या रहा, डायरेक्शन बताइए। अब डायरेक्शन का मतलब क्या हुआ, जरा ध्यान से देखना। डायरेक्शन का मतलब सीधी सी बात हो गई कि भाई अब यहाँ देखो कि डायरेक्शन निकाल रहे हैं। तो डायरेक्शन निकालने का मतलब कि भाई समेशन ओवर एफ एक्स और समेशन ओवर एफ वाई, यही तो बात है। समेशन ओवर एफ एक्स कैसा है, पॉजिटिव है कि नेगेटिव है? Summation over F x negative है तो ये नेगेटिव जाएगा, ये तो क्या है, जीरो जाएगा। कहने का मतलब अगर मैं इस तरह से बात करूँ तो ऐसे तो वर्टिकल जा ही नहीं सकता क्योंकि थीटा हमारा जीरो आया है। जाएगा कैसे, ऐसे, या तो ऐसे जाएगा या तो इधर से जाएगा। देखो माइनस जीरो तो एक्स माइनस ले लो, यहाँ से एक्स माइनस और वाई जीरो इसी पॉइंट पे आएगा। मतलब यहाँ से यहाँ जाना है हमें, मतलब फोर्स ऐसे काम करेगा, मतलब जो रिजल्टेंट है हमारा वो इस डायरेक्शन में काम करेगा। ये समझ गए। अब रिजल्टेंट इस डायरेक्शन में काम करेगा तो हम थियोरेटिकल देखें, अब हम क्वेश्चन को देख लेते हैं। इधर 200 लग रहा है, इधर 500 लग रहा है, तो कंफर्म इसी दोनों में तो इसको बैलेंस करके इधर 300 लगा देगा और बाकी 150 और लग रहा है इधर, तो समझा 450 लग रहा है किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। बात समझे। अब यह डायरेक्शन जो है कहाँ है, यहाँ लग रहा है कि यहाँ लग रहा है कि यहाँ लग रहा है कि यहाँ लग रहा है, कहाँ लग रहा है, वही निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, किसी भी पॉइंट के अबाउट क्या करेंगे, मोमेंट ले लेंगे। और किसी भी पॉइंट के अबाउट अगर हम मोमेंट ले लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि हाँ भाई, अ, जो आर है, आर तो ऐसा ही लगना है, लेकिन वह किसी पार्टिकुलर पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे है, मतलब उस आर का पोजीशन क्या है, वो हमें पता चल जाएगा। ठीक है, चलो हम वो पोजीशन निकाल लेते हैं। पोजीशन कैसे निकालेंगे, पहले तो इसको नोट कर लो। तो ये नोट, अब इसको हम इरेज कर देते हैं, मेरे पास तो जगह नहीं है। जैसे ही अब हम पोजीशन की बात करेंगे, पोजीशन की बात करेंगे तो ज़रा ध्यान से देखना। तो हम क्या करेंगे, पोजीशन कैसे निकालते थे भाई, वही वाला लॉ, कौन सा, वेरिगनॉन्स जो भी थ्योरम है वह यह कहता है कि कोई भी पॉइंट के अलोंग, हम ए पॉइंट को ले रहे हैं, कोई भी पॉइंट के अलोंग जब मोमेंट निकालोगे तो आपको जो रिजल्टेंट है वो एक्स के बराबर होगा। एक्स क्या होता है, इस पॉइंट के, इस पॉइंट से परपेंडिकुलर डिस्टेंस को एक्स कहते हैं। ठीक, तो निकालो मोमेंट। अच्छा, इसको मैं फिर से यहीं डिनोट कर देता हूँ, यहाँ पे फिर से मैं बना देता हूँ ताकि मोमेंट निकालने में आसानी हो। ऐसे ऐसे, यहाँ से ऐसे फोर्स, यहाँ से ऐसे फोर्स, एक फोर्स और ऐसे, ये 500 न्यूटन का, ये आपको 200 न्यूटन का और ये आपको 150 न्यूटन का। यहाँ से 18 18 18, ए बी सी डी।
ए के अबाउट हम मोमेंट ले रहे हैं तो देखो ध्यान से क्या होगा। ए के अबाउट जब मोमेंट लोगे तो ये तो मोमेंट ज़ीरो हो जाएगा पाँच सौ, क्योंकि ये खुद परपेंडिकुलर डिस्टेंस ज़ीरो है। ये वाला देखो कैसे कर रहा है, एंटी क्लॉकवाइज, तो माइनस का होगा, तो माइनस का दो सौ इंटू अट्ठारह, डिस्टेंस अठारह है, ठीक। अब ये वाला फोर्स देखो इस तरह से क्लॉकवाइज कर रहा है, तो ये तो प्लस का एक सौ पचास हो जाएगा और इंटू इंटू क्या ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस का मतलब अठारह प्लस अठारह मतलब छत्तीस। इसका रिजल्टेंट, रिजल्टेंट क्या निकला था देखो चार सौ पचास निकला था रिजल्टेंट, और इंटू एक्स, एक्स क्या माने हैं हम लोग, एक्स माने हैं कि इस पॉइंट से, इस पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे, मतलब कहाँ पर ये वाला, ठीक है, तो इस पॉइंट से कितने डिस्टेंस पे लग रहा है एक्स। अच्छा, अब इस पॉइंट से ऊपर तो जा ही नहीं सकता, ऊपर जा ही नहीं रहा है, डी से ऊपर जा सकता है लेकिन इस पॉइंट से नीचे ही आएगा रिजल्टेंट, और लगने वाला है किधर, इस डायरेक्शन में, वो तो इसके पहले देखे थे हम लोग। तो जब यहाँ से सॉल्व करोगे तो x की जो वैल्यू है ना, x की वैल्यू आपकी आ जाएगी फोर सेंटीमीटर, ठीक है, और वो भी आपका आ जाएगा क्या, माइनस का फोर सेंटीमीटर। तो जरा बताओ माइनस का फोर सेंटीमीटर आया है, इसका मतलब क्या समझ रहे हो कि जो पॉइंट ए है इससे नीचे की ओर जाना है, क्यों, क्योंकि माइनस आया है, तो नीचे की ओर जाना है, नीचे की ओर जाना है और चार सेंटीमीटर, चार मीटर जाना है, जो भी चार सेंटीमीटर जाना है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो रिजल्टेंट है, जो रिजल्टेंट है वह कैसे लगेगा, वो रिजल्टेंट ऐसे लगेगा, ये फोर्स है ए बी सी डी चार पे। अब जब देखो ये तो अट्ठारह पे है ना, अट्ठारह तो यही था, अट्ठारह तो यही था, अट्ठारह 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 ऐसे था। अब यह जो बार पे जो रिजल्टेंट फोर्स लग रहा है वो कहाँ लग रहा है, वो रिजल्टेंट फोर्स ऐसे लग रहा है यहाँ पे, यही रिजल्टेंट फोर्स लग रहा है। और किस डायरेक्शन में, तो इस वाले डायरेक्शन में, इस वाले डायरेक्शन में, क्योंकि हमने अभी देखा था कि समेशन ओवर एक्स क्या हुआ आया था, नेगेटिव आया था और वाई जीरो आया था इस डायरेक्शन में। अब जीरो कितने एंगल पे, ये देखो ये ऐसे भी लग सकता था एंगल पे भी, लेकिन एंगल हमारा जीरो आया था, मतलब एक्स एक्सिस से एंगल क्या जीरो डिग्री बना रहा है ये, ठीक है, ऐसे लगेगा। अच्छा कितने पे लगेगा, तो ये जो एक्स से है ना यहाँ पे चार सेंटीमीटर पे लगेगा, बात समझे। अच्छा वही अगर हम डी से निकालेंगे, अगर हम डी के अबाउट मोमेंट लेंगे ना, तो ये कितना लग जाएगा, अट्ठारह अट्ठारह छत्तीस, यहाँ तो छत्तीस हो गया और यहाँ से तो चा कहाँ गया जी, इसको हटाओ, चलिए ये जो रिजल्टेंट है, मतलब बी मान लो कि यहाँ था, सी यहाँ था, ये रिजल्टेंट यहाँ से यहाँ तक चार सेंटीमीटर पर लगेगा, ठीक है। तो ये जो बी तो पूरा अट्ठारह था, तो ये तो बी तो पूरा अट्ठारह था, ये पूरा अट्ठारह था, तो अट्ठारह घटा दोगे तो कितना हो जाएगा, अट्ठारह चार आठ घटा दो, बारह, चौदह। चौदह सेंटीमीटर ये हो जाएगा, चार सेंटीमीटर ये हो जाएगा। और डी से अगर लोगे ना तो डी से अगर लोगे तो अट्ठारह ये हो जाएगा और यहाँ से यहाँ तक फिर से अट्ठारह ये हो जाएगा और चौदह ये हो जाएगा। तो डी से लोगे तो अट्ठारह प्लस अठारह प्लस चौदह वहाँ पे लगेगा ये। मतलब जब डी से लोगे तो अट्ठारह प्लस अट्ठारह प्लस चौदह मतलब अठारह दूनी छत्तीस और ये चौदह, छत्तीस और चौदह जोड़ दो, ये लो छः चार दस जीरो, तीन दो पाँच पचास, यहाँ से पचास के ऊपर लगेगा, पचास सेंटीमीटर के ऊपर लगेगा, ठीक है। तो डी के अबाउट भी हम मोमेंट निकाल के दिखा देते हैं तुमको, ठीक है। पहले तो इसको नोट कर लो, इसको समझ लो आराम से, हो गया। अब डी के अबाउट हम मोमेंट निकाल के दिखा देते हैं कि कितना पचास आना चाहिए। अब जरा देखो डी के अबाउट मोमेंट, किसी के अबाउट मोमेंट निकालना, जो रिजल्टेंट आ गया वहीं आएगा। अब हम मोमेंट निकालने जा रहे हैं डी के अलोंग, जो कि आर इंटू एक्स के बराबर होगा। तो जब डी के अलोंग मोमेंट निकालेंगे तो यहाँ तो कोई फोर्स ही नहीं है, ये वाला फोर्स है, ये वाला फोर्स ऐसे काम करेगा, देखो कैसे कर रहा है, एंटी क्लॉक वाइज नेगेटिव हो जाएगा। तो 150 मतलब माइनस में 150 और इंटू का 18। अब इसके अकॉर्डिंग देखो ये प्लस हो गया, प्लस हो गया, डी से ही तो कर रहे हैं ना, ऐसे प्लस हो गया, तो क्या छत्तीस इंटू दो सौ प्लस का छत्तीस इंटू दो सौ। अच्छा ये वाला देखो ऐसे देखो माइनस हो गया ये एंटी क्लॉक वाइज, तो माइनस का क्या पाँच सौ इंटू अठारह प्लस अठारह प्लस अट्ठारह कितना हो जाएगा, अठारह तीन चौवन, fifty four is equal to ये तो चार सौ पचास था और इंटू एक्स, ठीक है। अब यहाँ से देखो ध्यान से देखना, जब यहाँ से तुम निकाल लोगे तो x की वैल्यू, तो x की वैल्यू निकालोगे तो x की वैल्यू पचास आ जाएगा, पचास सेंटीमीटर। सॉल्व करके देख लेना, x की वैल्यू पचास सेंटीमीटर ही आएगा, ठीक है। इसका मतलब क्या समझ रहे हो कि भाई यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक उसी को तो x माने थे और ये पचास सेंटीमीटर होगा, तभी तो पचास प्लस चार चौवन हो जाएगा। बात समझ में आई। अच्छा, और ये प्लस में आएगा, प्लस में क्यों आएगा, क्यों, क्यों देख लो, प्लस में इसीलिए आएगा क्योंकि ये देखो ये ज़्यादा है ना, छत्तीस दूनी बहत्तर, यानी कि बहत्तर सौ तो यही हो गया, और ये आप कर लोगे तो जीरो जीरो और पाँच चौका बीस के जीरो हाथ में रहा, पाँच चौका बीस के जीरो में दो छः सत्ताईस, सत्ताईस सौ यहाँ आया, ठीक। अब इसको कैलकुलेट कर लो, इसको कैलकुलेट कर लोगे, दोनों को जोड़ दोगे, इससे घटा दोगे तो पचास आ जाएगा, पचास का डिफरेंस आएगा, ठीक है। तो कहने का मेरा मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि x बराबर प्लस फिफ्टी क्या, भाई कैलकुलेशन कर लेना, x बराबर अगर कैलकुलेशन पचास नहीं आता तो कहीं ना कहीं मिस्टेक है, मगर मिस्टेक नहीं है, बिल्कुल सही है, पचास आ गया। X बर, मेरा कहने का मतलब है कि x बराबर प्लस फिफ्टी का मतलब है कि इससे ऊपर की ओर जाएंगे, जो कि प्लस में आया है, और ऊपर की ओर जाएंगे फिफ्टी तो फिफ्टी यहाँ जाएंगे। देखो या तो ए से बोलोगे तो चार नीचे, डी से बोलोगे तो पचास ऊपर, सी से बोलोगे तो इस पचास में से अठारह घटा देना इतना ऊपर, सी के अबाउट निकालोगे तो यही निकलेगा।
बात समझ में आई? ये होता है कॉन्सेप्ट। क्लियर है? चलो नोट करो। आप लोग क्या करोगे, ए बी सी डी सब के अबाउट मोमेंट निकाल करके देखोगे कि ये पोजीशन मेरा यहीं आता है कि नहीं। ये नहीं कि इससे निकाले तो पोजीशन यहाँ आ गया ना, इससे निकाले पोजीशन यहाँ आ गया ना, यहीं आएगा पोजीशन। पोजीशन तो आर का एकदम यहीं आना है। और ये आर कैसे लाई करेगा, ऐसे लाई करेगा। और कितने फोर्स लगेंगे यहाँ पे, 450 न्यूटन का फोर्स लगेगा। बात समझे? चलो नोट करो जल्दी इसको।